मोठ, मूंग, उड़द, चना, ये अपने दाल के रूप में सामने काम में लेते हैं। तो दाल कुल के पादपों की, दोबारा से ध्यान दें कि दाल कुल के पादपों की जड़ों के अंदर एक राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है। राइजोबियम Bacteria होता है। इस प्रकार से जड़ें होती है, जड़ों के अपने देखें तो जड़ों के अंदर इस प्रकार से गांठ सी पाई जाती है, जिसमें क्या पाया जाता है, राइजोबियम जीवाणु पाया जाता है। क्या पाया जाता है, राइजोबियम Bacteria पाया जाता है, राइजोबियम जीवाणु पाया जाता है। वो क्या करता है, वायुमंडल की जो नाइट्रोजन है उसको नाइट्रोजन की यौगिक में बदलकर पौधे को प्रदान करता रहता है। ये पौधा है मान लो, तो पौधे को प्रदान नाइट्रोजन को नाइट्रोजन की यौगिक में बदलकर राइजोबियम है वो पौधे को प्रदान करता है। पौधा इसका बदला चुकाने के लिए पौधा इसको अपना भोजन, भोजन बनाकर पौधा इसको पहुंचाता है। तो ये राइजोबियम है, ये सहजीवी के रूप में पाया जाता है। इस घटना को symbiosis कहा जाता है। symbiosis यानी कि इन दोनों के फायदा हो रहा है। राइजोबियम को तो बना बनाया भोजन मिल रहा है और साथ के साथ साथ के साथ पौधे को नाइट्रोजन है वो नाइट्रेट, नाइट्रेट या फिर अमोनिया या फिर कोई अमोनिया का व्युत्पन्न अन्य यौगिकों में बदलकर ये राइजोबियम इसको उपलब्ध करा रहा है और इसके बदले में पौधा भोजन उपलब्ध करा रहा है। तो ये राइजोबियम जो दाल कुल है उनकी फैमिली में पाया जाता है। तो इसके अलावा नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के स्थिरीकरण करने वाली जीन होती है, उसको कहा जाता है nif gene. नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाले जीन को कहा जाता है nif gene. और नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जो एंजाइम होता है उसको nitrogenase engyme कहा जाता है। nitrogenase engyme को कहां से प्राप्त किया गया था? clostridium, clostridium पार्चिनियम। ये clostridium नाम का कोई एक जीवाणु है, ये कोई Bacteria ही है। इस Bacteria से nitrogenase engyme में प्राप्त किया गया था, तो जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने में मदद करता है। इसके अलावा नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाले bacteria anabina, anabina, nostok, anabina, nostok, ये भी clostridium, ये भी नाइट्रोजन के स्थिरीकरण करने का कार्य करते हैं। तो anabina, नोस्ट्री, nostok और ये clostridium है। anabina, nostok और clostridium है, ये मुक्त रूप से रहकर नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, यानी कि ये किसी के साथ न रहकर मुक्त रूप से वायुमंडल के पृथ्वी पर रहते हैं और ये नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते रहते हैं। anabina, nostok, clostridium नामक बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु। जबकि राइजोबियम है ये सहजीवी के रूप में पाया जाता है। दाल कुल, दाल कुल को कहा जाता है लेग्यूमिनेसी। लेग्यूमिनेसी में भी तीन पार्ट होते हैं, एक होता है पेपिलियोनेटी, एक होता है सिसेल्पिनिएट, एक होता है माइमोसाइटी। तो पेपिलियोनेटी को का, क्या कहा जाता है? दाल कुल कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादातर दाल आती है। तो ये दाल कुल के पादपों के अंदर नाइट्रोजन को नाइट्रोजन की युक्त यौगिकों में बदलने का इसका कार्य होता है। पुराने टाइम से ही एक परंपरा चली आ रही है कि जो गेहूं है, गेहूं और चना है, गेहूं और चने को साथ साथ बोने की परंपरा है और गेहूं और चने को साथ साथ बोने को गोचनी कहा जाता है। गोचनी यानी कि गेहूं और चना को साथ साथ बोने की घटना को क्या कहा जाता है? गोचनी। यदि ऐसा किया जाता है, गेहूं और चने की फसल को एक साथ बो दिया जाता है, तो फायदा क्या होता है? चूंकि अपने जानते हैं चने की जो जड़ है, चने के जो पौधा है, चने के पौधे की जड़ों में राइजोबियम पाया जाता है। और राइजोबियम क्या करेगा? राइजोबियम वायुमंडल की नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में बदलकर पौधे को उपलब्ध कराएगा। तो नाइट्रेट है तो इसकी जड़ों के आसपास भी नाइट्रेट के यौगिक इकट्ठे हो जाते हैं। जैसे ही गेहूं, इस चने के साथ साथ गेहूं का पौधा भी है यहाँ पर, तो गेहूं के पौधे को भी ये नाइट्रोजन के यौगिक मिलते हैं, जिससे गेहूं के पौधे की भी फसल अच्छी होती है और साथ में चने की भी फसल अच्छी होती है। इसीलिए गेहूं और चने को साथ साथ लगाने की परंपरा पुराने टाइम से, यानी कि अपने जो बूढ़े लोग थे, बूढ़े, उन्हीं टाइम से ही ये परंपरा चली आ रही है कि गेहूं और चने को साथ साथ बोने की घटना को गोचनी कहा जाता है। यानी कि कोई भी मटर कुल का या लेग्यूमिनेसी कहीं, मटर कुल कहीं, दाल कुल कहीं का पादप है, उसको अपने किसी के साथ बोते हैं तो फसल है वो ज़्यादा होती है। कारण क्या है? इसकी जड़ों में राइजोबियम पाया जाता है जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर कर नाइट्रोजन के यौगिक बना देता है। नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने से जो पृथ्वी है, जो धरती है, धरती माता के अंदर अपने नाइट्रोजन युक्त पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में हो जाते हैं। और एक ऐसा भी कहा जाता है कि अपने एक ही फसल को बार बार नहीं उगाना चाहिए, फसलों को बदल बदल कर उगाना चाहिए। यदि अपने फसलों को बदल बदल कर उगाएंगे तो उसके अंदर दाल कुल की भी फसलें लगाएंगे, कभी ग्वार, मूंग, मोठ, मटर, इस प्रकार की फसलें लगाएंगे तो वायु ये इसके अंदर पाया जाने वाला राइजोबियम है तो ये नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करेगा, जिससे अपनी जो मृदा के अंदर पोषक पदार्थों की प्रचुर मात्रा बनी रहेगी, साथ में नाइट्रोजन के यौगिकों की भी प्रचुर मात्रा बनी रहती है। इसीलिए फसल को बदल बदल कर लगाना चाहिए। साथ में गेहूं और चने की फसल बोने की भी परंपरा रही है। देखो, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जो एंजाइम होता है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जो एंजाइम होता है उसे अपने nitrogenase engyme कहा जाता है। Nitrogenase engyme होता है उसके दो भाग होते हैं। नाइट्रोजिनेज जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाला एंजाइम है उसके दो पार्ट होते हैं। पहले पार्ट को अपनों ने कहा है molibdo feridoxime, पहले पार्ट को अपने कहा है molibdo feridoxime, दूसरे को कहा है एजोफेरिडोक्सिन। molibdo feridoxime की खास बात क्या होती है? यह Fe और MO, Fe और MO युक्त प्रोटीन होती है। ये प्रोटीन है जो लोहा और मोलिब्डेनम से बनी हुई है। ये प्रोटीन है, ये भूरे कलर की होती है, यानी कि भूरा रंग है, ये भुरली है, भुरली। और वायु के प्रति कैसी है? संवेदनशील है, यानी कि वायु के साथ तुरंत क्रिया करने वाली है, वायु के प्रति संवेदनशील है। इसमें क्या क्या सौदा होता है? इसके अंदर दो मोलिब्डेनम, 24 से 36 लोहा होते हैं और 24 से 36 ही सल्फर होते हैं। दो मोलिब्डेनम, 24 से 36 लोहा और 24 से 36 ही सल्फर। इसका अणुभार सवा दो लाख होता है, इसका अणुभार सवा दो लाख होता है, यानी कि दो लाख पच्चीस हजार। और ये क्या होता है? nitrogenase engyme का सक्रिय पार्ट ये ही होता है। तो अपने बताया कि ये भूरे रंग की होती है, जबकि ये पीले रंग की होती है, पीली पड़ रही है, जाने पीली हो गयो। ये भी वायु के प्रति संवेदनशील है, ये भी वायु के प्रति संवेदनशील है। इसके अंदर F E four, S four और एस आर फोर इसका कोई व्युत्पन्न होता है, न कि ये ये क्या होती है, इसका कोई व्युत्पन्न होता है, इसमें से कोई सौदा हटकर कोई दूसरा सौदा जुड़ा होता है, यानी कि इसका कोई व्युत्पन्न होता है। इसका अणुभार पचास हजार से लेकर सत्तर हजार होता है, यानी कि इसका अणुभार इसका दो लाख होता है, सॉरी सवा दो लाख होता है, और इसका पचास से लेकर सत्तर हजार इसका अणुभार होता है, यानी कि ये काफी हल्की होती है। और molibdo feridoxime सवा दो लाख है। माना कि दो इलेक्ट्रॉन सबसे पहले आए हैं यहाँ पर कि ये नाइट्रोजन आई, ये molibdo feridoxime की जो सक्रिय है, नाइट्रोजनेज का सक्रिय पार्ट होता है, वो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कैसे करता है इसके बारे में बात करते हैं अपने कि ये कोई दो एफ ही लगे हुए हैं ये molibdo feridoxime के पार्ट के साथ, और ये नाइट्रोजन आई है, ये मोलिब्डेनम है। अब सबसे पहले इसके पास कौन आते हैं, दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए जाते हैं। दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले कर लिए जाएंगे तो नाइट्रोजन की पहले हालत ये थी, अब ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेगी तो इस पर चार्ज कैसा आ जाएगा, माइनस, और इस पर चार्ज कैसा आ गया, माइनस। यहाँ पर माइनस आ गया, इसने एमओ को एक लोन पेयर दिया हुआ है और यहाँ पर Fe और Fe जुड़ा हुआ है। अब क्या हुआ, दो इलेक्ट्रॉन आने के बाद में फिर इससे जुड़ने के लिए दो हाइड्रोजन प्लस आए, दो हाइड्रोजन प्लस आएंगे तो हाइड्रोजन के पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, लेकिन इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, एक ये एक बंद टूट जाए तो एक एक इलेक्ट्रॉन ये हो जाए और हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ जाएगा। यानी कि पहले बात ऐसे थी और इसके साथ Fe है वो जुड़ी हुई है और यहाँ पर MO है और यहाँ पर माइनस माइनस है, और इसके साथ जुड़ने के लिए हाइड्रोजन आए हैं। कैसे जुड़ेगा देखो, हाइड्रोजन आया तो एक ये बंद टूटा, एक इलेक्ट्रॉन इसका, जैसे दो इलेक्ट्रॉन थे, एक इलेक्ट्रॉन इधर चला गया, एक इलेक्ट्रॉन दो बंद हो गए तो एक हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ गया और एक हाइड्रोजन क्या हुआ यहाँ पर जुड़ गया। इस प्रकार की कंडीशन हुई। फिर क्या हुआ कि वापिस से दो इलेक्ट्रॉन आए, दो इलेक्ट्रॉन आए तो फिर वापिस से क्या होगा, यहाँ पर ये नाइट्रोजन ले लेगा, ये नाइट्रोजन ले लेगा, तो इस पर चार्ज कैसा जाएगा, माइनस। तो अब एन एन एच है तो एन एच इस प्रकार से लिख दिया, इस पर चार्ज कैसा आ गया, माइनस। फिर डबल बंद एन एच, चार्ज कैसा आ गया, माइनस। यहाँ पर एम ओ है और दो एफ इस प्रकार से लगी हुई है। अब क्या हुआ, दो हाइड्रोजन प्लस दोबारा से आएंगे तो ये माइनस के साथ साथ हाइड्रोजन प्लस जुड़ जाएंगे, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एन, एक हाइड्रोजन तो पहले से ही था, एक हाइड्रोजन और आ गया तो N H two, N H two, ये बंध टूट जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन इधर एक इलेक्ट्रॉन इधर, तो दो इलेक्ट्रॉन तो दो हाइड्रोजन आकर जुड़ गए, और यहाँ पर एफ ई और एफ ई पहले से ही है इस प्रकार से, और मोलिब्डेनम यहाँ पर जुड़ा हुआ है। फिर क्या होगा, वापिस से दो इलेक्ट्रॉन आए, तो वापिस से दो इलेक्ट्रॉन आए तो क्या होगा, यहाँ पर एन एच टू पर माइनस और एन एच टू पर माइनस, माइनस यहाँ दिखा देता हूं मैं, और यहाँ पर एम ओ है और दो एफ ई थे वो इस प्रकार से हैं, इस प्रकार से है। फिर क्या होगा, दो हाइड्रोजन प्लस आ जाएंगे यहाँ पर, दो हाइड्रोजन प्लस आए, दो हाइड्रोजन प्लस आने से ये तो क्या बन, बन गया एन एच थ्री और ये भी एन एच थ्री, एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ गया तो एन एच थ्री हो गया, एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ गया तो एन एच थ्री हो गया, तो एफ ई एफ ई बचे यहाँ पर, तो ये क्या है एफ ई और एफ ई, ये बंद क्या हो गया अब टूट ही गया। यहाँ पर एम ओ था वो एम ओ क्या हो गया है अब अलग हो गया। अब क्या होगा, फिर से वापस से एन टू आएगा, आकर जुड़ेगा, तो ये कंडीशन वापस आ जाएगी। तो ये इस प्रकार से नाइट्रोजन का स्थिरीकरण है वो लगातार होता रहता है, यानी कि नाइट्रोजन की स्थिति, यानी कि molibdo feridoxime इस प्रकार से नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता रहता है। लास्ट में अमोनिया बन गई। इसका अर्थ ये हुआ कि नाइट्रोजन है वो नाइट्रोजन युक्त यौगिकों में बदल गई, और नाइट्रोजन का नाइट्रोजन युक्त यौगिकों में बदलने की घटना को ही नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कहा जाता है। तो यहाँ पर नाइट्रोजन का स्थिरीकरण nitrogenase engyme की molibdo feridoxime जो सक्रिय पार्ट है nitrogenase engyme का, उसके द्वारा स्थिरीकरण इस प्रकार से होता है, ये समझाया गया है आप लोगों को। नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीन को nif gene कहा जाता है। नाइट्रोजन का जो स्थिरीकरण करने वाली जीन है उसे nif gene कहा जाता है, एन आई एफ। यदि nif gene को पौधों से निकालकर, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाले जीन को nif gene कहा जाता है, nif gene को बैक्टीरिया से निकालकर यदि पौधों के अंदर डाल दिया जाएगा तो पौधे भी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने लग जाएंगे। तो वैज्ञानिक लोग ये प्रयास कर रहे हैं कि nif gene जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाली जीन है कुछ बैक्टीरिया में पाई जाती है, वहां से निकालकर पौधों के अंदर डाल दिया जाए तो पौधे भी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने लग जाएगा। तो जिससे फिर अपने को यूरिया, या नाइट्रोजन युक्त उर्वरक डालने की आवश्यकता फिर नहीं रहेगी। नहीं तो अपने अब anabina, nostok, clostridium, ये बैक्टीरिया, राइजोबियम, ये बैक्टीरिया नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। तो राइजोबियम तो साथ रहकर और anabina, nostok और clostridium मुक्त रूप से रहकर नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। और जो राइजोबियम है वो सहजीवी के रूप में, सहजीवी के रूप में क्या होता है, दोनों के फायदा होता है, घाटा किसी को नहीं होता। एक नाम सुना होगा आपने, कोमल सेलिज्म, सहभोजिता। सहभोजिता के अंदर दोनों को फायदा होता है, लेकिन साथ रहना जरूरी नहीं होता। जबकि कोम ये symbiosis सहजीवन में दोनों के फायदा भी होता है और साथ रहना जरूरी भी होता है। जैसे symbiosis का एक एग्जाम्पल तो हो गया, राइजोबियम है वो जड़ों में पाया जाता है। राइजोबियम में नाइट्रोजन युक्त नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के कंपाउंड में बदलकर पौधे को देता है, पौधा इसके विपरीत उसको भोजन उपलब्ध कराता है। इसके साथ साथ लाइकेन, लाइकेन सुना होगा कि शैवाल और कवक लाइकेन के रूप में सहजीवी के रूप में पाए जाते हैं, और जहाँ पर प्रदूषण होता है वहाँ पर लाइकेन नहीं पाया जाता, तो लाइकेन पर्यावरण प्रदूषण का सूचक माना जाता है। जिस प्रकार से अपनी घरेलू चिड़िया है वो भी प्रदूषण का सूचक के रूप में मानते हैं कई लोग कि जो जहाँ पर चिड़िया की संख्या, जहाँ पर जो घरेलू चिड़िया है वो ज़्यादा पाई जाएगी वहाँ पर प्रदूषण कम होगा। और जबकि जो काले पक्षी है, काले पक्षी जैसे कौआ है या फिर गुरसली है, जहाँ पर ये ज़्यादा मिल रहे हैं इसका मतलब वहाँ पर प्रदूषण युक्त माहौल क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और जैसे जैसे ये अपने चिड़िया कम हो रही है वैसे वैसे काले पक्षियों की संख्या क्या हो रही है, बढ़ रही है। वो प्रदूषण का सूचक है कि प्रदूषण का स्तर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और कॉमनसेलिज्म सहभोजिता में क्या होता है, दोनों के फायदा होता है और साथ रहना जरूरी नहीं होता। जिस प्रकार से अपने कई बार अपने मवेशियाँ रखते हैं, गाय भैंस ऊँट, अपने उसको कई बार खेत में ले जाते हैं तो खेत के अंदर कई काले पक्षी जो गुरसली होती है सामान्यतः वो आ जाती है, वो उनके जो चिंचड़ होती हैं, चिंचड़ शोर इस प्रकार के परजीवी पशु के चिपटे होते हैं, वो क्या करते हैं उनको पकड़ पकड़ कर और खा जाती है। गुरसली है वो परजीवियों को पकड़ पकड़ कर खा जाती है। तो दोनों के फायदा हो रहा है, उनके तो परजीवी दूर हो रही है, उनका पेट भर रहा है, तो दोनों के फायदा हो रहा है, नुकसान किसी के नहीं हो रहा है। नुकसान है वो तो जो जो काले पक्षी हैं, ब्लैक पक्षी हैं, वो क्या करते हैं, गाय भैंस उनके चिंचड़ को तोड़ तोड़ कर खाते रहते हैं, जिससे उनका पेट भर जाता है। और गाय भैंस ऊंट है, केमल है, बफेलो है, काऊ है, उनके क्या होता है, वो परजीवी से छुटकारा मिल जाता है। तो दोनों के फायदा हुआ, नुकसान किसी के नहीं हुआ। इस घटना को कॉमनसेलिज्म कहते हैं। नुकसान परजीवियों के तो होता ही है, परजीवी तो मारे ही गया बेचारा, चिंचट चांचट से और मैं तो मारे ही गया, लेकिन उन दो की बात करें तो दोनों के फायदा, नुकसान किसी के नहीं। लेकिन साथ रहना आवश्यक नहीं है। यदि गाय भैंस और गुरसली दूर दूर रहेंगे तो भी वो जीवन यापन कर सकेंगे, लेकिन सह जीविता जो symbiosis है, राइजोबियम और मटर कुल के पादप, वो यदि दूर दूर रहेंगे तो कोई भी जिन दोनों के घाटा होगा, नुकसान होगा। राइजोबियम है वो अलग से अकेला नहीं रह सकता। तो इसको तो कहा जाता है symbiosis, सहजीवन। सहजीवन में साथ रहना जरूरी होता है।